जूलों में जूलना हर किसी को बहुत अच्छा लगता है और अगर जूलने का मोका मिल जाए तो ना कहने का तो सवाल ही नहीं होता मगर आज हम आपको कुछ ऐसे जूलों से मिलवाने जा रहे हैं जिन में एक बार जूलने के बाद कोई दुबारा जूलने की बात भी नहीं कर सकता नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है अक्षय और स्वागत है आपका प्लेंट अद के एक और नए वीडियो में दोस्तों अगर आपने हमारे चनल को अवी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर सब्सक्राइब करें ताकि आप हमारे आगे आने वाले ऐसे ही और नए वीडियो को आसानी से देख सकें पूरी तरह से तारों पर निर्भर यह जिप लाइन रोलर कोस्टर एक भयानक एहसास का अनुभव करा देता है इस भयानक जूले में किसी व्यक्ति को तारों से बंदी किसी पुली पर बान दिया जाता है और फिर जो होता है वो आप खुद देख लीजिए एल्पाइन कोस्टर पुरी दुन्या में सिर्फ यही एक ऐसा रोलर कोस्टर है जिसमें कोई ब्रेक नहीं है जिसको उबर्ड खाबर्ड पहाड़ियों पर बनाया गया है इसमें जूलने से पहले ही जूलने वाले को यह बता दिया जाता है कि आपकी सुरक्ष्या की हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है ऐसा अनुका जूला आपने साइध ही कहीं देखा हो देसलिंग सॉट ओहायो सेंड्यूस्की में बनाई है रोलर कोस्टर भी पूरी दुन्या में मसुहूर है इसका निर्मान सन 2002 में ही हो गया था लेकिन सुरक्ष्या के सलते इसको 2014 में सुरू किया गया इस रोलर कोस्टर में बैठने के बाद दिमाग ना चक्राए यह संबभ भी नहीं है और ऐसा क्यूं तो यह वीडियो देखते रही है दे टेमपेस्टो दुनिया का सबसे गुमावदार जूला जिसे जैम सिटी काउंटी वरजीनिया में बनाया गया है इस जूले में बैठने के बाद उल्टी ना आये ऐसा हो ही नहीं सकता और ऐसा भी हो सकता है कि आपको तो यह वीडियो भरी देखने से चक्राने जैसा अनुभ होना शुरू हो जाए तो इसमें बैठने वाले के साथ क्या होगा इसका अंदाज़ा आप आसानी से लगा सकते हैं किंगडा का एक ऐसा रोलर कोस्टर जिसमें बैठने से हर कोई डरता है जिसकी वज़े है इसकी उंचाई क्योंकि यह पूरी दुनिया का सबसे उंचा रोलर कोस्टर है जिसको न्यू जर्सी में बनाया गया है इस रोलर कोश्टर की उंचाई 456 फुट है इससे अधिक उंचाई का जोला पूरी दुनिया में नहीं है इस डरावने जुले की रफतार 128 किलोमेटर परती घंटे की है जिसमें एक बार बेठने के बाद दुबारा बेठने की कोई बात भी नहीं करता दोस्तों अगर आपको हमारा यह वीडियो अचा लगा हो तो लाइक, सेर और कमेंट जरूर करें साथ ही ऐसे ही और नए वीडियो के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें और आपको जिस परकार की भी वीडियो चाहिए उनके बारे में आप हमें कमेंट बोक्स में बता सकते हैं लोटेंगे जल्द ही नए वह रोमांचिक वीडियो के साथ धन्यवाद